DOC Für. Assalamuoleikum everyone welcome to Dr.Alishpa channel I am doctor of medicine कैसी याँ आप सब उमीद करती है सब ठीक होंगे आज हम आपको medicine के हावाले से नहीं बताएंगे जैसे के हमेशा medicine के हवाले से और याव information दे जाती है आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किनोलो के हवाले से किनोला किस तरीके से सोरी लगाया जाता है वो भी बताऊंगे लेकिन इस वेडियो में तो वो नहीं बताऊंगी इस वेडियो में आपको बताऊंगे किनोले किस नंबर के होते हैं किस तरीके से होते हैं आप नहीं किस तरीके से लगाना है कौन सी पैशन को वो कौन सा किनोला लगाना जरूरी है तो वो कंप्लीट आपको बताऊंगे लेकिन इससे पहले एक रिवेस्ट अगर आप हमारे चैनल में यू है सप्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वेडियो को लाइक कीजिए और प्रेंस में भी शेयर किया करें कि आपका प्यार होत किनोला और यहां पर यहां पर यह आप देख सकते हैं यह 16 नंबर का किनोला है जो यह सबसे बड़ा है 16 नमबर यह बहुत ही बड़ा किनोला है इसे आप उस पैशन को लगाएंगे जैसे कि आपने बलड का ड्रॉप आपने लगवाना है पैशन को यह उसके लिए यूज किया जाता है क्या उसे जादे से जादे मेडिसन दी जाती है तो उसके लिए आपने इसे लगाना है क्योंकि यह जिल्दी हराब भी नहीं होता और जिसके वेंस बहुत ही अच्छे है फॉर एक्जामपल बहुत मौटे है तो आपने उसको यह इजी लिए लग जाता है सीवर्स यह 16 नमबर का किनोला है यह बड़ा है इससे जो बड़ा है वो 14 नमबर का है सबसे बड़ा 14 है फिर 16 नमबर वाला किनोला है जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं यह 16 नमबर का है 16 और 14 यह दोनो नमबर्स की किनोले सेम है बस थोड़ा सा इसमें फर्क है लेकिन सबसे जो बड़ा है वो 14 है दूसरी नंबर पर 16 है उसके बाद वाले नंबर पर 18 है और उसके बाद वाले जो उससे चोटा हो वो 20 है 20 के बाद जो चोटा है वो है 22 और जो सबसे चोटा है वो है वो 24 है चीक ए विवर्स तो इसमें से कुछ के नौले मैं आपको नहीं दिखा सकी जो इस वक्त इवलाइबल नहीं है मेरे पास ये 20 नंबर का है ये भी नॉर्मल है जिसके वेंस तो बहुत दिख रही है तो आपने उसको लगाने से विवर्स उम्मीद करते हुए वेडियो प झाल